Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और यहाँ पर आज हम बहुत कॉमन दिखने वाला क्वेश्चन देखने वाले हैं, लेकिन इसका आंसर जब आप देखेंगे एक्चुअल क्या आंसर है तब आपको थोड़ा सा यहाँ पे सरप्राइज होगा। तो ये जो क्वेश्चन है RBI के कितने ऑफिसेस है, ये फेज़ वन में भी आ सकता है, फेज़ टू में भी आ सकता है, लेकिन इंटरव्यू में आने के चांसेस ज़्यादा है यहाँ पर। और ये किस तरीके से पूछा गया है, जैसे RBI कितने लोकेशन पे प्रेजेंट है, RBI के कितने ऑफिसेस हैं, RBI के कितने ब्रांचेस है, ठीक है। तो आपको पहले सबसे पहले अगर डिस्क्रिप्टिव में, डिस्क्रिप्टिव में तो नहीं आता है ये, लेकिन एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन में जैसे फेज़ वन में भी आ सकता है, फेज़ टू में भी आ सकता है, वहाँ पे एक फ्रेमिंग कैसा है, या वो ऐसा भी पूछ सकते हैं कि RBI एक्ट के हिसाब से कितने ऑफिसेस हैं, ठीक है। नाइनटीन थर्टी फोर आपका एक्ट पता है आपको, तो वो आपको थोड़ा सा यहाँ पे अच्छे तरीके से देखना पड़ेगा। इंट्रो में नियर अबाउट ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट student को ये क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है। तो मैं आपको यहाँ पे इसका आंसर क्या-क्या हो सकता है वो यहाँ पे बताऊंगा। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अभी सबसे पहले मैं आपको एक मिनट में एक इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि RBI Interview की अभी आप में से कुछ लोग तैयारी कर रहे हैं, तो ये सारे हमारे लाइव सेशन अब तक हो चुके हैं। सारे जो अभी RBI में ऑफिसर बहुत टॉप टॉप पोजीशन में रह चुके हैं, जैसे आपने देखा होगा यहाँ पर अल्पना किल्ला मैम वाला मैम है, मैंने आपको पहले ही बताया था, डॉक्टर संजीव शर्मा है, ये सीजीएम लेवल के ऑफिसर्स हैं। अभी हम अगले संडे पुणे में और दिल्ली में मॉक इंटरव्यू करने वाले हैं, ठीक है। दिल्ली में तुम काफ़ी बार करेंगे, लेकिन पुणे में मैं करने वाला हूँ यहाँ पे। अगर आपको वहाँ पे एनरोल करना है, अभी दो सीट वहाँ पे वैकेंट है, दस हमने वहाँ पे स्लॉट रखे हैं, दो सीट वैकेंट है, कुछ लोग का, का टाइम एडजस्ट नहीं हो रहा है। अगर आपको यहाँ पे करना है तो आप कल इस नंबर पे या इस नंबर पे कॉल करके आपका जो स्लॉट है वो बुक कर सकते हैं ऑफलाइन इंटरव्यू के लिए। अभी देखिए, अगर आप RBI की वेबसाइट देखेंगे तो अबाउट अस में आपको दिखाई देगा RBI has offices at thirty two locations, एक टाइप का दिया है। उसके बाद यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, ये ऑफिसेस जहाँ पे लिखा है यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो फिर ये इमेज ओपन होगा और यहाँ पर लिखा हुआ है RBI has offices at thirty two locations, तो यहाँ पे उन्होंने जगह भी बता दी है। लेकिन अगर आप ये RBI का एनुअल रिपोर्ट है, लेटेस्ट एनुअल रिपोर्ट जो दो हज़ार तेईस का एनुअल रिपोर्ट है, बाईस तेईस का, तो इसमें देखो क्या लिखा है, यहाँ पे ऑफिसेस लिखा है। तो कितने ऑफिसेस बताए उन्होंने? चार ऑफिसेस बताए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने कहा है यहाँ पर ये जो सारे हैं ये सारे ब्रांचेस हैं, ठीक है। तो अगर ऑफिस आता है तो उसका आंसर होगा फोर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ज़्यादा इंटरव्यू में आ सकता है, फेज वन में भी आ सकता है, वो पूछ सकते हैं ऑफिसेस एज पर एक्ट, तो वो चार होगा। मैं आपको एक्ट भी दिखा देता हूँ। तो इंटरव्यू में अगर आप पूछेंगे तो आप बता सकते हैं अलग अलग तरीके से। देखो यहाँ पे तो थर्टी फोर है, एक्चुअल लोकेशन हमने यहाँ पे गिने कितने हैं, थर्टी फोर लोकेशन है। तो आप बता सकते हैं कि सर RBI पे वेबसाइट पे दो जगह पे लिखा है 32 ऑफिसेस है। अगर अगर आप ये गिनेंगे तो टोटल काउंट जो है वो 34 आएगा, लेकिन यहाँ पे सिर्फ ऑफिसेस लिखा है उन्होंने। ऐसा क्यों लिखा है मैं आपको एक्चुअल एक्ट दिखाता हूँ। देखो, Reserve Bank of India Act 1934, offices, branches and agencies. The bank, B bank यानी कि जब बैंक आता है वर्ड कैपिटल में तो उसका मतलब होता है रिजर्व बैंक, और जब बैंक स्मॉल आएगा उसका मतलब है आपका कमर्शियल बैंक। ये चीज़ जो है वो बहुत कम लोगों को पता होगी। जब भी आप कहीं पे भी बैंक पढ़ेंगे RBI की रिपोर्ट में तो बैंक बी कैपिटल बैंक यानी कि RBI. The bank shall soon as may be establish offices in Bombay, Calcutta, Delhi and Madras. ठीक है, यानी कि RBI के ऑफिसेज जो है, अगर आज भी आप एक्ट देखेंगे, थोड़ा थोड़ा उसमें मॉडिफिकेशन कभी कभी होता रहता है, तो ऑफिसेज देखेंगे तो वो सिर्फ चार ऑफिसेज है और बाकी जो है उसको ब्रांचेस कहते हैं। तो इंट्रो में अगर आप ये क्वेश्चन आता है और आप इस तरीके से अगर एक्सप्लेन करेंगे तो एक अलग टाइप का इंप्रेशन पड़ेगा कि आपको ये बहुत डिटेल में पता है। आप RBI एनुअल रिपोर्ट का रेफरेंस दे सकते हैं, आप RBI एक्ट का रेफरेंस दे सकते हो, और वेबसाइट में अगर हम नॉर्मल पार्लेंस में बात कर रहे हैं जनरल डे टू डे ऑपरेशन में, तो आप कह सकते हैं कि RBI के ऑफिसेस 32 कहेंगे तो भी बराबर है, 34 कहेंगे तो भी बराबर है, क्योंकि 34 तो एग्जैक्टली आपने देख लिया है, लेकिन आपको एक्ट के हिसाब से वो आएगा इसका फोर, फोर ऑफिसेस है। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए आप में से ऐसे कितने स्टूडेंट्स थे या कैंडिडेट्स थे जिसको, जिनको इनका ये जो क्वेश्चन था इसका आंसर पहले से पता था। तो ये अभी क्या है, इंटरव्यू के लिए मैं स्टूडेंट्स को गाइड कर रहा हूँ तो उसमें ये क्वेश्चन आता है, स्टूडेंट भी पूछते हैं सर कन्फ्यूजन होता है कि अलग अलग जगह पे अलग अलग दिया है, तो मैंने आपको बता दिया है अगर इंटरव्यू में आता है तो इस तरह के आंसर देना है। फेज़ वन फेज़ टू में भी आ सकता है, लेकिन वो पूछेंगे एज पर RBI एक्ट या RBI एनुअल रिपोर्ट, ब्रांचेस कहते हैं या ऑफिसेस कहते हैं, उसके हिसाब से आपको आंसर देना पड़ेगा। और जिनको इंटरव्यू के लिए गाइडेंस चाहिए वो जो नंबर मैंने वीडियो में दिया है वहाँ पे आप कॉल कर सकते हैं। काफ़ी इंटेंसिव प्रोग्राम है, सिर्फ ये नहीं है, पूरा RBI का बुलेटिन आता है, जो कुछ भी RBI के वेबसाइट पे आ रहा है सारा का डिटेल एनालिसिस आपको सिंपल लैंग्वेज में प्रोवाइड किया जाता है। Thank you for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.